दोस्तों सभी को नमस्कार हमारे ETC Information चैनल में आपका पुनह स्वागत है आज हम बात करने वाले हमारे Planetary System की सबसे चमकने वाली चीज याने सूरज के बारे में वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारे अपडेट्स आपको मिलते रहे तो चलिए शुरू करते हैं आज भी हमारे सौर मंडल के विशाल विस्तार में सूरज एक खगोलिय पिंड प्रकाश, गर्मी और उर्जा के अंतिन स्रोत के रूप में खड़ा है सूरज अत्यंत गर्म गैस का एक चमकदार गोला, लगभग साड़े चार अरब वर्ष पुराना है और प्रित्वी से लगभग 93 मिलियन मील दूर स्थित है इसका विशाल गुरुत्वा कर्शन खिंचाव हमारे ग्रहों को कक्षा में रखता है और जीवन को बनाए रखता है जैसा की हम जानते हैं लेकिन सूर्य आकाश में एक चमकते हुए गोले से कहीं अधिक है यह एक गतिशील और हमेशा बदलती रहने वाली यूनिट है जो लगातार गती में रहती है सौर्जवालाए चुम्बकी ये उर्जा के बड़े पैमाने पर विस्पोट इसकी सतह से कूटती हैं जिससे अंतरिक्ष में तीवर विकिरन निकलता है सौर्य के केंदर में तापमान आश्चर्यजनक रूप से 15 मिलियन डिग्री सेलसियस तक पहुँच जाता है जहां हाइडरोजन आटम, आटम फ्यूजन से गुजरते हैं, हीलियम में सनलन करते हैं और इस प्रक्रिया में भारी मात्रा में उर्जा छोडते हैं सौर्य की रेडियस 6,96,340 किलोमीटर है इसरो ने हाल ही में आदित्य एल एक मिशन लॉंच किया है इससे सूरज की फोटो स्फेर, क्रोमो स्फेर और आउटर मोस्ट लेयर्स की स्टडी करने में हेल्प होगी वेसे आदित्य मिशन के बारे में और जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अलग से विडियो की लिंक दी हुई है सूर्य ग्रहेन के दौरान हमें सूर्य के कोरोना, उसके बाहरी वातावर्ण की एक दुलब जलक मिलती है जो अंतरिक्ष में लाखों किलोमेटर तक फैला हुआ है प्लाजमा का यह अलोकिक प्रभामंडल केवल तभी दिखाई देता है जब चंद्रमा सूर्य की चमकदार डिस्क को अवरुद्ध कर देता है प्रित्वी पर जीवन के लिए सूर्य की उर्जा आवश्चक है यह हमारी जलवायू को संचालित करती है हवाओं, समुदरी धाराओं और जल चक्र को शक्ती प्रदान करती है सूर्य का प्रकाश पौधों को गर्मी और पोशन प्रदान करता है जो हमारी खाद्य श्रिंखला का आधार बनता है मानव लंबे समय से विभिन प्रयोजनों के लिए सूर्ज की उर्जा का उपियोग करने की कोशिश कर रहा है सूर्ज पैनलों से सूरज की रोशनी को बिजली में परिवर्तित करने से सूर्ज तापिये प्रणालियों तक जो घरों और व्यवसायों के लिए पानी गर्म करते हैं सूर्ज प्रोध्योगी की लगातार आगे बढ़ रहा है जैसा की हम सूर्यास्त की सुंदर्ता को देखकर आश्चर्यच्कित हो जाते हैं आएए याद रखें कि सूर्य का हमारे गरह और हमारे जीवन पर कितना गहरा प्रभाव है खैर दोस्तों आज के एपिसोड के लिए बस इतना ही मुझे आशा है आपको ये विडियो अच्छा लगा होगा चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूलें अगली बार तक अलविदा